नमस्कार दोस्तों, आपको मैंने बताया था कि चाइना के अंदर ऐसी एक लहर है कि भाई स्टॉक मार्केट खुले और हम सारे इसके अंदर कूद जाएं। आज पहला दिन था, स्टॉक मार्केट खुली भी, और आपको मैं बता नहीं सकता हूं कि क्या सीन था। कुछ चीजें मैंने प्रेडिक्ट करी थी, वैसा ही हुआ। लेकिन ऐसा लग रहा है कि सारी दुनिया ने, यानी कि सारी चाइनीज की जो दुनिया है ये वाली, इन्होंने सोच लिया है कि अब हमने काम करने नहीं जाना है। इतना electrifying ये मोमेंट था आज का, मैं बता नहीं सकता हूं। एंड एवरीबॉडी वाज एक्सपेक्टिंग। सात दिन की छुट्टियां थी यहां पर, सात दिन के बाद पूरा का पूरा कंट्री आज खुला और ऐसा लग रहा था जैसे कि सबको स्टॉक मार्केट का फीवर आ गया हो। फीवर मैं क्यों बोल रहा हूं कि जो स्ट्रीट्स हैं, जब छुट्टियों के बाद दोबारा से कंट्री खुलती है तो पूरी सड़कें भरी होती हैं, बिजनेसेस जो हैं वो भरे होते हैं, दुकानें चल रही होती हैं, क्योंकि लोगों ने अपनी शॉपिंग करनी होती है दोबारा से। किसी ने स्कूल जाना है, किसी ने कॉलेज जाना है, किसी ने अपने कंपनीज में जाना है, मैन्युफैक्चरिंग करनी है। लेकिन दुकानें बंद थी आज, ऑफिसेस आधे से ज्यादा खाली थे, फैक्ट्रियों के अंदर काम करने के लिए कोई आया ही नहीं, क्योंकि हर एक आदमी अपने अपने घर में अपने ट्रेडिंग के जो स्टॉक ट्रेडिंग होती है उसके ऐप्स को खोलकर बैठे हुए थे। और ऐसे लग रहा था कि सभी लोगों को लग रहा है कि भाई ये जो मार्केट जो ऊपर इंक्रीज करने वाली है, जो प्रेडिक्शन थी सभी की, वो उसको हम एनकैश करें, पैसा बनाएं। और मैंने आपको पहले बोला था कि पहले ही दिन तीन trillion से ज्यादा पैसे लगने वाले हैं, टर्नओवर होगा, और हुआ भी ऐसा ही। एक ही दिन में साढ़े तीन trillion का इन्वेस्टमेंट हुआ है इन स्टॉक्स, और जैसे बोला था वैसा ही हुआ। मैंने तीन बोला था, साढ़े तीन हो गया। अब आते हैं उसके बाद कि जो चाइना का जो business landscape है, ऐसा लग रहा था जैसे आज एक पॉज आ गया हो। सबको ऐसा लग रहा था कि एक सुनामी आने वाली है पैसों की, और हुआ भी ऐसा ही। पहला ही दिन सभी ने जितनों ने पैसे लगाए थे उन्होंने स्टॉक की गेम में, जिसको बोलते हैं, डूब गए। सुनामी आया, पहले ही घंटे में दस परसेंट से ज्यादा इंक्रीज हो गया। जैसे ही दस परसेंट इंक्रीज होता है दोस्तों, चाइना में एक ब्रेकर लग जाता है, उसको ट्रेडिंग को उसी दिन बंद कर देते हैं ताकि स्पेकुलेशन वाले लोग अंदर ना घुस सके। जैसे ही नाइन पॉइंट सेवन परसेंट आया, एकदम से मार्केट ने गिरना शुरू कर दिया। उसके बाद फिर राइज किया। ये पिंग पोंग पूरा दिन चलता रहा। कई कई लोगों ने तीस तीस परसेंट आज प्रॉफिट कमाया है एक दिन के अंदर। और जो ये सारे स्टॉक ब्रोकर थे, बल्ले बल्ले हुई हुई पड़ी थी उनकी। अब हुआ क्या है, जो कंपनीज हैं, मेरी अपनी कंपनी में जो लोग काम करते हैं, उन्होंने फोन कर दिया, सर हमारी तबीयत खराब है।
जिसने फ़ोन उठाना था एचआर वाले ने, उसने हमें फ़ोन कर दिया कि सर मेरी भी तबीयत ख़राब है। और मैं समझता था कि आज सबने स्टॉक की गेम ही खेलनी है। और ये जो एक गर्मा गर्मी है, जो चाइनीज़ गवर्नमेंट ने एक पैकेज दिया था, उसके कारण ये गर्मी आनी शुरू हो गई है। यहाँ पर यहाँ पे चीज़ों का इंक्रीज होना शुरू हो गया। ये क्योटिक लगता है आपको, लेकिन ये फेस्टिवल सीजन शुरू हो गया है, पैसे का फेस्टिवल सीजन। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि बहुत देर से यहाँ पे बिजनेसेस बंद थे, स्टॉक मार्केट डाउन थी, रियल एस्टेट डाउन था। अब तो रियल एस्टेट के प्राइसेस भी बढ़ गए हैं। जो मकान मैं सोच रहा था पहले कि जो तीन करोड़ का मकान है वो डेढ़ करोड़ का रह गया है, अच्छी प्राइस है मैं खरीद लूँ, आज उसने बोल दिया सर दो करोड़ से नीचे नहीं मिलेगा। आप समझ सकते हैं कि एकदम से ऑलरेडी पच्चीस परसेंट की तो राइज होनी शुरू हुई है जो हाउसिंग प्राइसेस हैं। क्यों? लोगों को लगता है कि भाई अब हम स्टॉक मार्केट से पैसे कमाएंगे और उसके बाद मकान खरीद लेंगे। तो अब ये डिस्पोजेबल मनी लोगों के पास आना शुरू हो गया। एक ही दिन में दस परसेंट इंक्रीज जो शंघाई स्टॉक एक्सचेंज है उसका, और एक और है यहाँ पर स्टार फिफ्टी, उसका तो seventeen twenty twenty percent rise उसने एक दिन कर लिया। ये आज तक की हिस्ट्री में पहली बार हुआ है चाइना के अंदर कि इतनी राइज देखी हो स्टॉक मार्केट के अंदर। और जो तीन trillion से ज़्यादा तो लोगों के प्रॉफिट्स बढ़ गए हैं एक दिन के अंदर, क्योंकि पूरी मार्केट हॉट अप थी। मैंने यहाँ पे जो स्टॉक मार्केट है वहाँ पे देखा कि भाई वहाँ पे जो आप कैफे में देख लो, आप पार्क में बैठे हो, हर एक आदमी अपने लैपटॉप को खोल के बैठा हुआ था या मोबाइल को खोल के बैठा हुआ था। और जो ब्रोकर्स हैं वो तो शेयर खरीद रहे थे और बेच रहे थे। सारा दिन एक ही काम हुआ है। इवन मैं अपनी वाइफ को लेकर हॉस्पिटल गया हूं, क्योंकि आपको मैंने बताया कि उसकी तबीयत खराब है। वहां पर डॉक्टर के पास लाइनें लगी हैं, वो स्टॉक देख रहा है, टाइम ही नहीं है। और जो बाहर खड़े हैं वो भी स्टॉक देख रहे थे। ये हालत देखी है मैंने आज पूरे मार्केट के अंदर। अब मार्केट को तो दस परसेंट से ऊपर राइज करना था, किया क्यों नहीं? उसका रीजन बताता हूं मैं आपको। आज गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि वो सुबह दस बजे वो अपने एक नया पैकेज अनाउंस करने वाले हैं कंट्री के लिए। मैं क्यों बोला था कि no one is going to work, इसका मतलब है एक मतलब ये था, लोगों को लगता था कि गवर्नमेंट एक बहुत बड़ा पैकेज दो trillion या तीन trillion का देने वाली है, और ये जो पैसा है जब मार्केट में आएगा ये सारा स्टॉक मार्केट में लगेगा, तो एक स्टिमुलस पैकेज से एक बहुत मैसिव बूस्ट मिलने वाला है स्टॉक मार्केट को। लेकिन एक्चुअल में हुआ उल्टा ही। बाकी जो होता है ना कि खोदा पहाड़ निकली चूहिया, वो वाला काम हो गया चाइनीज के साथ। जो बिग बैंग एक स्टिमुलस पैकेज आना था चाइना के अंदर, वो नहीं दिया गया। और जो मार्केट पहले दस परसेंट एकदम से पहले घंटे में उठी, वो एकदम से नीचे गिर गई कि यार पैकेज तो आया नहीं है, अब करेंगे क्या। उसके बाद फिर जो इन्वेस्टर्स थे उन्होंने अपने आप ही रैली करनी शुरू कर दी और स्टॉक्स को बढ़ाना शुरू कर दिया। भाई पैकेज चाइना ने नहीं दिया, स्टॉक मार्केट हांगकांग की गिर गई, दस परसेंट गिरी है एक दिन के अंदर स्टॉक मार्केट, यानी कि चाइना की दस परसेंट इंक्रीज कर गई, हांगकांग की दस परसेंट नीचे गिर गई। दोस्तों एक और भी चीज़ है, आपने देखा कि भारत के अंदर भी जो हमारे स्टॉक मार्केट है वो गिरती जा रही है, उसके अंदर करेक्शन आ रही है। उसका रीज़न भी बताऊंगा मैं आपको कि रीज़न क्या है। ये वीडियो मैं सिर्फ इसलिए नहीं बता रहा हूं कि चाइना की बल्ले बल्ले हो रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। चाइना की बल्ले बल्ले नहीं है। चाइनीज गवर्नमेंट के ने पैकेज देने से इनकार कर दिया। अब आप सोचेंगे यार, जब कंट्री इतनी राइज करने की कगार पे ऊपर है, बहुत दिन के बाद इन्होंने खुशियां देखी हैं, तो इन्होंने पैकेज दिया क्यों नहीं? दोस्तों, चाइनीज गवर्नमेंट कभी भी देती नहीं है, लेती ही है। इनको मालूम है कि भाई अगर हमने अभी पैकेज दे दिया तो लोग पागल हो जाएंगे, काम पर नहीं जाएंगे। और जैसे मैं आज हॉस्पिटल में गया हूं तो डॉक्टरों ने काम नहीं किया, वो अपने स्टॉक देख रहे थे कि मेरा पैसा कितना बन गया है। इस चीज़ को रोकने के लिए प्लस जो फर्स्ट टाइम अभी जो नया नया इन्वेस्टर आया है, ऑलमोस्ट चार करोड़ नए इन्वेस्टर पिछले एक हफ्ते में जुड़ गए हैं कि भाई अब मार्केट इंक्रीज करेगी, हम पैसे बनाएंगे। यानी कि हर एक आदमी यहां पर आज की डेट में इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार है, स्टॉक को बेचने के लिए कोई तैयार ही नहीं है। जब कोई बेचने वाला होगा नहीं तो खरीदोगे क्या? तो इसलिए हो क्या रहा है, गवर्नमेंट ने अपने आप को रोक लिया ताकि जो ये लोग लीव ले रहे हैं ना आजकल, कि जिसको मैं बोलता हूँ स्टॉक लीव, स्टॉक्स के कारण लीव पे जा रहे हैं, पूरी की पूरी जनरेशन यंग प्रोफेशनल्स, उन्होंने काम पे नहीं गए, वो सब डे ट्रेडिंग कर रहे हैं एक तरह से। और मैं हमेशा बोलता हूँ डे ट्रेडिंग आपको डुबोएगी ही डुबोएगी एक दिन, आपको इन्वेस्टर बनना पड़ेगा। और ये लेसन चाइनीज गवर्नमेंट अपने लोगों को देना चाहती है। आपको कोई ना कोई बेवकूफ़ बना जाएगा अगर आप ऐसे चलते रहे कि भाई स्टॉक मार्केट तो बढ़ने वाली है, ये तो कभी गिरेगी नहीं। तो सभी लोगों ने अपने जो पेंशन के फंड्स हैं, अपने जो सेविंग अकाउंट्स हैं, उससे पैसा निकालकर उन्होंने स्टॉक मार्केट में लगा देना है। और जो बड़ी मछलियां होती हैं, मगरमच्छ जो होते हैं मार्केट के अंदर, वो इसी चीज़ का फायदा उठाकर वो पैसे बनाते हैं और बाहर निकल जाएंगे और पूरे कंट्री का पैसा बाहर। दो हज़ार सत्रह अठारह में भी यही हुआ था चाइना के अंदर, और पाँच साल लग गए, आठ छः साल लग गए, मार्केट उठ ही नहीं पाई क्योंकि सारा मैटर पैसा स्क्वीज करके ये बड़ी मछलियां हैं वो बाहर रह गई। इस चीज़ को रोकने के लिए चाइना को मालूम है ये रेड हॉट मार्केट है आज की डेट में, इसमें और स्टिमुलस पैकेज देना बेवकूफ़ी होगी। उन्होंने नहीं दिया, लेकिन स्टिमुलस पैकेज आएगा जरूर। आज डिसअपॉइंट किया है, उसके बाद भी मार्केट राइज कर रही है और ये राइज करती रहेगी। कम से कम 10 15 20 परसेंट तो कहीं नहीं गई, 25 परसेंट तो ऑलरेडी राइज कर चुकी है पिछले दस दिनों में। आप पाँच छः परसेंट आज और राइज हो गया और आगे जाकर भी ये राइज करेगा। और उसके बाद जब स्टैग्नेशन देखेगी चाइनीज गवर्नमेंट, तब जाकर वो थोड़ा सा पैकेज देगी। चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का हिस्टोरिकली यही तरीका रहा है कि वो आपको पहले अपने आप को सुधारने का मौका देते हैं और उसके बाद कहते हैं कि भाई अब जब हमारे इंटरवेंशन की जरूरत है तभी वो आएंगे। उसी के कारण जो एक फाउंडेशन बनता है वो स्ट्रांग बनता है। और प्लस इन्होंने एक और कर दिया कि जो हम स्टिमुलस पैकेज देंगे वो स्पेसिफिक सेक्टर्स के लिए है। आपको अगर मेरी वीडियोस देख रहे होगे तो मैंने आपको ऑलमोस्ट आठ नौ महीने पहले बताया था कि चाइनीज गवर्नमेंट अब चम्मच बाल्टियां खिलौने नहीं बनाना चाहती, वो फैक्ट्री ऑफ द वर्ल्ड नहीं बनना चाहते। वो कहते हैं ये छोटे मोटे काम जो है इंडिया लेके जाना चाहता है ले जाओ, हम काम करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर, दुनिया में जाकर रेलवे, रोड्स ये हम बनाएंगे दुनिया के लिए, टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करेंगे, हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पे काम करेंगे, जो फ्यूचरिस्टिक हाइड्रोजन एनर्जी के ऊपर काम करेंगे, इवन इलेक्ट्रिक जो सेल होते हैं, सोलर सेल, इसके ऊपर काम करेंगे। यानी कि उन्होंने एक तरफ तो जो अपने इन्वेस्टर्स हैं उनको लोग कॉशन कर दिया कि ये मत सोचना ये बढ़ता रहेगा, आपको काम करने की जरूरत नहीं है। ये पॉलिसी है गवर्नमेंट की, पॉलिसी ड्रिवन हम स्पेसिफिक इंडस्ट्रीज में पैसा लगाने वाले हैं, इसलिए आप प्लीज इस चीज़ों में आप मत फंसना, वरना आपके पैसे डूब जाएंगे। और यही चीज़ मैं भी अपने वीडियोस में आपको बार बार बोलता हूं, please do not get carried away by this so called analyst. वो बोलेंगे ओ जी चिंता ना करो, एक लाख पड़ जानी है मार्केट, और जब गिरनी शुरू होएगी फिर बोलेंगे ये तो तीस हजार रुपये रह जाएगी। This is what they do. वो अकॉर्डिंग टू द ट्रेंड्स बोलेंगे, वो नहीं देखते हैं कि पीछे एक्चुअल में आ, हो क्या रहा है। अब लेसन्स क्या है इंडियन इन्वेस्टर के लिए? पहली बात, मार्केट में जो कंपनीज हैं उनकी परफॉर्मेंस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है गवर्नमेंट की पॉलिसीज और गवर्नमेंट कब इंटरवीन करेगी मार्केट के अंदर। जो दोस्तों जो मार्केट का ऊपर नीचे जाना है उसमें गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल होता है। जो इकोनॉमिक इनिशिएटिव्स हैं जो गवर्नमेंट अनाउंस करती है, जैसे अभी गवर्नमेंट ने बोला कि मैं सेमीकंडक्टर हब वो बनाना चाहते हैं भारत के अंदर, वो टेक्नोलॉजी का एक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं भारत के अंदर। चाइनीज एक्सपीरियंस से बता रहा हूं आपको मैं, आप जितनी मर्जी पॉलिसीज बना लीजिए, जो इंटरनल और एक्सटर्नल फोर्सेस होती हैं वो भी डिटरमिन करती हैं कि आगे जाके क्या होगा। चाइना ने हमेशा ही एक चीज के ऊपर पैर रखा, उन्होंने बैलेंस नहीं बनाया मार्केट फोर्सेस और गवर्नमेंट पॉलिसी के बीच में, मार्केट फोर्सेस को काम करने दिया। भारत अभी वो दोनों चीजों को लेके चल रहा है। गवर्नमेंट पॉलिसी के ऊपर भी आपकी नजर होनी चाहिए और जो मार्केट की फोर्सेस हैं उसके ऊपर भी नजर होनी चाहिए, प्लस इवन की कंपनी की परफॉर्मेंसेस के ऊपर भी आपकी नजर होनी चाहिए। अगर ये तीनों चीजों के ऊपर आपकी फोकस है, आप धोखा नहीं खाएंगे। और being a investor, day trader में और इन्वेस्टर में फर्क होता है। उसके बाद क्या होता है, अगर आप इन्वेस्टर बनते हैं तो इवन अगर कंट्री एक स्टिमुलस पैकेज नहीं भी देती है, फर्क नहीं पड़ता है। क्यों? मार्केट अपने आप करेक्शन करती रहती है, जैसे आज की डेट में भारत में हो रहा है। दोस्तों एक और चीज, ये जो चाइना के जो ये पूरा जो एक बवाल हुआ पड़ा है यहाँ पर कंट्री का, शॉर्ट टर्म में ये बूस्ट कर रहे हैं अपने कंट्री को, लॉन्ग टर्म के लिए प्लान नहीं है। प्लान आएगा तो बात करेंगे, प्लान आएगा और आएगा भी जरूर। ये चीजें सीखने वाली हैं। जो दूसरे की गलती से सीखता है वो खुद गलती नहीं करता है। क्यों? अभी जो चाइना में हो रहा है उसके कारण भारत की जो, जो भारत में जो फॉरेन इन्वेस्टर था उन्होंने पैसा निकाला, उनको लगता है कि भाई ये भारत की जो स्टॉक मार्केट है वो स्टेबल हो चुकी है, अब पैसा बनाना है, कुछ पैसे बनाने हैं इनको फॉरेन इन्वेस्टर्स को, ये पैसा निकालकर चाइना की स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते जा रहे हैं। इसी के कारण यहाँ पर भी पैसा ये जल्दी से बनाएंगे और उसके बाद जब पैसा मार्केट बहुत ज़्यादा बूस्ट कर जाएगी, ये वहाँ पर अपने शेयर्स को बेचेंगे, चाइनीज़ लोगों का पैसा खींचेंगे और उसको भारत की गवर्नमेंट में या स्टॉक मार्केट में वो लगाना शुरू करेंगे। यही होता है स्टॉक मार्केट के अंदर और इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना पड़ता है ये नंबर्स देखने के लिए कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स वो कब आ रही हैं और कब जा रही हैं, क्योंकि ये प्ले करते हैं आपके मनी के साथ। फॉरेन इन्वेस्टर कभी भी अपने पैसे से खेलता नहीं है, वो हमेशा हमारे ही पैसों से खेलते हैं और उनको कैसे खींचना है, स्क्वीज करना है मैग्नेट की तरह और कैसे निकालना है, ये इन, इनसे सीखना पड़ेगा। और पूरी दुनिया अभी चाइना की मार्केट के ऊपर और भारत की मार्केट के ऊपर पूरी नजर रखी हुई है। अब होगा क्या? होगा यह कि शॉर्ट टर्म के लिए चाइना की मार्केट बढ़ती जाएगी। इवन दो चाइना में स्लो डाउन है, बिजनेसेस डाउन है, डिमांड कम है, उसके बाद भी यहां पर स्टॉक मार्केट बढ़ेगी। क्यों? अभी लोगों को टेस्ट आ गया है कि भाई यहां पे पैसे बन सकते हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट आ रही है। अब इसके साथ साथ इवन जो कंपनियां चाइना को छोड़कर जा रही थी वो भी थोड़ी देर के लिए रुक जाएंगी, क्योंकि उनके शेयर की वैल्यू भी जीरो थी, अब वो भी बढ़ने वाले हैं। यानी कि जो पहले काम था बिल्कुल एन बिल्कुल शांत था, कुछ नहीं चल रहा था चाइना में, थोड़ा सा स्टॉर्म आया है। शायद वो जो चुप्पी थी उस वक्त वो इसी स्टॉर्म के लिए थी। दे वर वेटिंग कि अमेरिका में इलेक्शन कौन जीतने वाला है। चाइना ने ऑलरेडी हाथ खड़े कर दिए कि आएगा तो ट्रंप ही, इन्होंने बोलना शुरू कर दिया है। और ट्रंप के आने से पहले इन्होंने एक छोटा सा स्टिमुलस पैकेज भी दे दिया देखने के लिए कि मार्केट कैसे बिहेव करती है। पूरे मार्केट में पॉजिटिविटी है। बहुत देर के बाद मैं ये पॉजिटिविटी देख रहा हूं चाइना के अंदर। कितने लंबे टाइम तक चलेगी नहीं बता सकते, क्योंकि डिपेंड्स करता है अगले कुछ दिनों में क्या होने वाला है। पहली बात ये। दूसरा एक और है कि गवर्नमेंट का जो पैकेज है वो कब आएगा। भारत में भी मैं पूरी नजर रखी हुई है कि भारत की गवर्नमेंट कौन सी इंडस्ट्रीज के अंदर वो पैकेज दे रही है, किसका फोकस है, किसके अंदर वो चाहते हैं कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स हमारे कंट्री में आए। और जौन सी भी इंडस्ट्री वो बोलते हैं, पहले एग्रीकल्चर के ऊपर था, मैंने बहुत पार्टनर्स भारत में लेके आया हूँ काम करने के लिए। अभी इनका फोकस सेमीकंडक्टर के ऊपर है। I will see if I can do something in that also as far as India is concern. India के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि भारत में भी एक वेव चल रही है, लेकिन वहां पे करेक्शन मैंने बोला था, अगर याद होगा आपको, कुछ दिन पहले ही मैंने बोला था अभी कि भारत में करेक्शन आएगा, मार्केट यहाँ पे टैंक करेगी। आप देख लीजिए आपके सामने है, चीजें ऊपर नीचे होनी ऑलरेडी शुरू हो गई हैं। ये फीलिंग होती है, एक स्टडी होती है, जिसके कारण ये वीडियोस बनाता हूँ। और चाइना के अंदर भी यही कुछ है, एक दिन में दस परसेंट इंक्रीज करना, यानी कि टाइमिंग चाइना ने परफेक्ट चूज करी है। अमेरिका में इलेक्शंस आने वाले हैं, अमेरिकन इलेक्शंस में चाइना का नाम लेना बंद कर दिया जैसे ही चाइना ने राइज करना शुरू किया है। और ये कर्व अब थोड़ा सा आगे चलेगा, ऊपर जाएगा फिर नीचे आएगा फिर ऊपर जाएगा, ये अब चलता रहेगा। लेकिन जो पहले नीचे नीचे जा रहा था, जिसको मैंने वीडियो भी बनाया था कि नर्क के नीचे भी कोई जगह होती है, वो चाइनीज स्टॉक मार्केट में आके मैंने देख लिया कि नर्क से नीचे भी कोई जगह है। अब चाइना और भारत, दोनों के अंदर जो स्टॉक मार्केट है वो रिफ्लेक्शन देती है इकॉनमी की। ये एक रिफ्लेक्शन है कि हमारे अंदर अपने कंट्री के लिए कितना कॉन्फिडेंस है। चाइना के अंदर वो कॉन्फिडेंस जीरो हो गया था, लेकिन चाइना ने एक छोटा सा स्टिमुलस पैकेज देकर अपनी कंट्री को थोड़ा सा सांस लेने की जगह दे दी। अब चाइना तो ये काम कर रहा है, इंडिया को क्या करना चाहिए? इंडिया ऑलरेडी एक एडवांटेजियस पोजीशन के ऊपर है, हमें अपने रास्ते को भटकना नहीं है। इन्वेस्टमेंट्स जो है आराम से करते जाइए की सेक्टर्स के अंदर, ताकि डोमेस्टिक और ग्लोबल इन्वेस्टर्स हमारे कंट्री में आए, जो चाइना को छोड़कर हमारे कंट्री में आने की वेट कर रहे हैं। रेस शुरू हो चुकी है। It now depends on Chinese government कौन सी पैकेजेस निकालती है और इंडियन गवर्नमेंट कैसे अपने आप को प्लेस करती है इन चीज़ों में और कैसे चाइना को खींचकर अपने पास लेकर आती है। और मेरी नज़र इसके ऊपर बनी रहेगी। जय श्री राम लिखना मत भूलना। थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम।